Press the bell icon on the YouTube app to never miss a video from newslaundry.
नमस्कार, ये है newslaundry पॉडकास्ट और आप सुन रहे हैं एनएल चर्चा।
नमस्कार, मैं हूँ अतुल चौरसिया। आपका खर्चा, आपकी चर्चा हफ्ता दर हफ्ता हम एक बार फिर से लेकर आए हैं newslaundry का हिंदी पॉडकास्ट एनएल चर्चा। आज हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ लेखक और साहित्यकार अनिल यादव हैं। अनिल जी, स्वागत है आपका चर्चा में।
धन्यवाद।
और काफ़ी दिनों बाद हमारे साथ फिर से चर्चा में जुड़ी हैं स्मिता शर्मा। स्मिता को आप लोगों ने इस चर्चा में सुना है इससे पहले भी। स्मिता, आपका भी स्वागत है।
धन्यवाद, बहुत शुक्रिया।
आज जो चर्चा में विषय हैं, बहुत कई सारे दिलचस्प चीज़ें हुई हैं पिछले हफ्ते में। उससे पहले मैं विषयों के बारे में आपको जानकारी दूं। दो छोटी-छोटी अपील जो हम आपसे हमेशा कहते हैं कि newslaundry को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके समर्थन से जो मीडिया खड़ा होगा वो आपकी बात ज़्यादा करेगा और किसी भी तरह के पॉलिटिक्स या फिर कॉरपोरेशन के दबाव से भी मुक्त रहेगा। और इसके अलावा आप हमारे तमाम पॉडकास्ट जो भी जहाँ पे भी जिस भी प्लेटफॉर्म पे सुनते हैं वहाँ पर जब भी सुने तो इसको रेट करना ना भूलें, वहाँ पर चाहे स्टार के ज़रिए, अपने कमेंट के ज़रिए, इससे वो हमारे पॉडकास्ट को आगे बाकी लोगों तक पहुँचने में सहूलियत होगी। इस हफ्ते की जो चर्चा है उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो विषय है वो अमेरिका में प्रधानमंत्री का कार्यक्रम था जो हाउडी मोदी के नाम से काफ़ी पॉपुलर हुआ। तो उसमें कई सारी चीज़ें हुई, उसमें अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भी शिरकत की, तो उस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा कश्मीर और भारत-पाक के संबंधों के ऊपर जो डोनाल्ड ट्रंप का नज़रिया है, जो रवैया है, वो उसमें किस तरह की चतुराई है या कितनी क्लैरिटी है, इसके बारे में भी हम कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारे साथ स्मिता है और स्मिता ने लंबा काम फॉरेन अफेयर्स को कवर करते हुए अपने रिपोर्टिंग जीवन में बिताया है, तो हम उन पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा यूएन क्लाइमेट समिट भी न्यूयॉर्क में हुई इसी बीच में, और वहाँ पर ग्रेटा थनबर्ग का एक जो भाषण हुआ, एक युवा एक्टिविस्ट हैं 16 साल की, स्वीडन की रहने वाली, उनके भाषण ने काफ़ी चर्चा बटोरी और पर्यावरण की जो समस्या है उसकी तरफ हमारा ध्यान खींचा, और वो बहुत सारे तरीक़ों से उस पर बातें हो रही हैं, चर्चाएं हो रही हैं, उसके नकारात्मक चर्चाएं भी हैं, उसकी अच्छाइयों के बारे में भी चर्चा है। तो हम कोशिश करेंगे कि उस पर भी हम बात करें। ग्रेटा थनबर्ग के 16 साल की एक एक्टिविस्ट जिन्होंने पर्यावरण के को लेकर एक तरह से पूरी दुनिया में एक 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 अभियान सा शुरू कर दिया है। इसके अलावा टेलीग्राफ के एडिटर ने आरोप लगाया कि जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के सांसद और मंत्री हैं बाबुल सुप्रियो, उन्होंने उनके साथ गाली गलौज की टेलीफोन पर, तो कोशिश करेंगे कि हम इस पर भी बात करें। और साथ में शरद पवार जो कि महाराष्ट्र की राजनीति के और देश की राजनीति के बहुत कद्दावर नेता हैं, उनको ईडी ने नोटिस भेजा है। पच्चीस हज़ार करोड़ के घोटाले का ये मामला है महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक का। इसके अलावा हमारे जो सदी के महानायक हैं अमिताभ बच्चन, बिग बी, उनको दादा साहेब फाल्के अवार्ड देने की घोषणा हुई है। इस पर भी जो हमारी सोशल मीडिया की दुनिया है वो दो फाकों में बटी रही, तो कोशिश करेंगे कि इस पहलू पर भी चर्चा करें। एक और बड़ी दर्दनाक घटना इसके अलावा हुई मध्य प्रदेश के शिवपुरी ज़िले में, जो कि दो दलित बच्चों की हत्या कर दी गई क्योंकि वो खुले में शौच कर रहे थे। तो मैं असल में चाह रहा हूँ कि इसी इशू से हम अपनी चर्चा को शुरू करें। इन दो बच्चों की जो कि 12 साल और 10 साल उम्र थी इनकी और दलित जाति से ताल्लुक़ रखते थे शिवपुरी में। शिवपुरी के साथ एक और बड़ी ख़ास बात है कि ओडीएफ घोषित कर कर दिया गया है ज़िले को, यानी कि ओपन डेफिकेशन फ्री है, खुले में शौच से मुक्त ज़िला है और वहाँ पर ये घटना हुई। तो ये अपने आप में एक एक चिंता की बात है कि वहाँ पर दो दलित बच्चों को। और दूसरी जो चिंता की बात इसमें ये है कि जिस गाँव में ये घटना हुई और जिन लोगों ने घटना को अंजाम दिया, उस गाँव में आम तौर पर जिनको हम सवर्ण जातियाँ कहते हैं, जो जो सामान्य वर्ग की जातियाँ हैं, वो नहीं हैं। जिस जाति के लोगों ने किया वो ओबीसी में आते हैं, पिछड़ी जाति में आते हैं। दो यादव परिवार हैं जिन्होंने इस हमले को या इस इस घटना को अंजाम दिया। अनिल यादव, मैं आपसे ही जानना चाह रहा हूँ पहले कि ये प्रधानमंत्री दो अक्टूबर को कोई बड़ी इस मामले में घोषणा करने जाने के पूरा देश शायद ओपन डेफिकेशन से मुक्त हो गया और ऐसे समय में इसकी वजह से दो दलित बच्चों की मौत हो गई है। तो ये अपने आप में एक विडंबना है, आयरनी की स्थिति है। केवल सो कॉल्ड जो सामान्य या बड़ी सवर्ण जातियाँ हैं, उनका ही मसला नहीं है जाति की समस्या।
नहीं, जात की समस्या सिर्फ़ सवर्णों का मसला कैसे हो सकती है? जब सोसाइटी के हर पायदान पे, हर स्तर पे जाति ही अंतिम सत्य है।
हम्म।
हमारे यहाँ आप देखिए, सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ जब इलेक्शन होता है तो जाति के आधार पर टिकट देती हैं। वो पहले देखती हैं कि जिस सेगमेंट में, जिस लोकसभा या असेंबली सेगमेंट में चुनाव हो रहा है, वहाँ किस जात का कितना आबादी है और उस जात को अपीज़ करने वाले वो मुद्दे उठाती हैं। फिर वो देखती हैं कि कौन सा कैंडिडेट विनेबल होगा, इस जाति वाले प्लैंक को कौन प्ले कर सकता है।
हम्म।
तो लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो घटना है, इसके मूल में कोई शौचालय या उस ज़िले का ओपन वो डिफिकेशन फ्री घोषित किया जाना जैसी बात नहीं है, क्योंकि इसके मूल में वही है जातीय नफ़रत।
हम्म। ठीक है।
वरना ये जो स्वच्छता वाला शौचालय का हालचाल है ये बहुत बुरा है। आप देखेंगे कि जिस तरह से शौचालय जहाँ बने भी हैं उनमें इतने बड़े पैमाने पे भ्रष्टाचार हुआ है और ज़्यादातर शौचालय एक तो डिफंक्ट हो गए, वो बनते ही वो इतने ख़राब, इतनी घटिया स्तर की सामग्री उसमें इस्तेमाल की गई थी और उसमें इतने हिस्सेदार थे उस भ्रष्टाचार में।
हम्म। हम्म।
मतलब एक तो बहुत छोटा सा बजट था एक शौचालय बनाने के लिए, उसमें प्रधान से लेके पंचायत सेक्रेटरी, ब्लॉक प्रमुख और सरकारी कर्मचारी, अधिकारी तक, हाँ, तो वो बने बहुत ख़राब हैं, आधे तो ऐसे ही बेकार हो गए।
जो कि यहाँ का सिस्टम है वसूली का।
फिर उसके बाद उसमें कोई सोप पिट का इंतजाम नहीं है, जिसकी तरफ अभी बात नहीं की गई है। बहुत जल्दी ये जो है वो जो वहाँ का लोकल ग्राउंड वाटर है उसको पॉल्यूट करने जा रहा है ये, और वो बीमारियों का घर बनने जा रहा है। लेकिन ये जो घटना है इसके पीछ में मूल में जातीय नफरत है और जैसा कि बाद में रिपोर्ट्स में आ भी रहा है कि उसको उन लोगों ने मजदूरी करने के लिए अपने जो यादव परिवार हैं, उन्होंने उनका कहा था उसके बाप को कि तुम हमारे यहाँ काम करो, और उसको वो जो निर्धारित मजदूरी है वो नहीं दे रहे थे, कम पे काम कराना चाह रहे थे, उसने मना कर दिया।
हाँ। ले आए थे।
तो उसकी खुन्नस, उसका जो है कि इन लोगों का दिमाग ख़राब हो गया है और ये हमारी बात नहीं मान रहे हैं, तो उस वो निकाला उन लोगों ने बच्चे पे।
हम्म हम्म।
तो ये जो बर्बरता है, ये जो जहालत है और ये जो नफ़रत है, ये पूरे भारत में फैली हुई है और इस तरह की घटनाएँ हर दिन हो रही हैं।
हम्म हम्म। स्मिता आपका क्या टेक है इस पे? इस घटना ने?
ये सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि निश्चित रूप से जब ये खबरें देखते हैं आप आप सुबह जाकर अखबार में और वो तस्वीर जो नज़र आई मतलब दो बच्चों की की शरीर एक सफ़ेद कपड़े में लपटी हुई उस छोटी सी खुटिया में जहाँ पर आप सोच लीजिए कि कोई सुविधा है ही नहीं, आप ओपन डेफिकेशन रोकने की बात कर रहे हैं तो वो दिल दहलाने वाली तस्वीर है।
हाँ। लिपटे हुए। हाँ।
और आप जब ये जाकर तस्वीर देखते हैं एक ऐसे वक्त में, एक ऐसे सप्ताह में जब प्रधानमंत्री जाकर एक अंतर्राष्ट्रीय मंच में ह्यूस्टन में जाकर अलग अलग भाषाओं में कहकर आते हैं कि एवरीथिंग इज़ ऑल राइट सब कुछ
हम्म।
हम्म।
अच्छा है। देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इसके लिए मतलब कि जो गुलाबी तस्वीर है, क्या सही में सब कुछ ठीक है?
भारत की बड़ी गुलाबी तस्वीर वहाँ पे है हाँ।
क्योंकि इसके दो पहलू हैं। एक अनिल जी ने जो कहा कि निश्चित रूप से जो जातीय तलखियाँ हैं वो तो हैं ही इसके रूट्स में।
हम्म।
दूसरा मुझे लगता है कि ये जो आग लगाई गई है, जो जहर एक तरीके से जिसके बीज बोए जा रहे हैं, जो मॉब लिंचिंग के की शक्ल सूरत में हमें नज़र आ रहा है, ये आग रुक नहीं रहा। और ये इस वक्त हमारे लिए बहुत चिंताजनक बात होनी चाहिए, क्योंकि अगर कल मॉब लिंचिंग इस आधार पर हो गया कि किसी को शक है कि कोई भाई आपके बच्चे को किडनैप करके ले गया, आज मॉब लिंचिंग किसी और वजह से हो गई, ये अलग अलग कोई भी वजह हो सकता है।
हज़ारों वजहें हो सकती हैं फिर अगर हाँ।
और जो लोग ये सोचते हैं कि आज वो मॉब लिंचिंग से अछूते हैं या मॉब, ये जो भीड़ है जिसका कोई चेहरा नहीं होता, एक विचारधारा पर काम कर सकती है या बहकावे के पे काम कर सकती है कि इस भीड़ से आप बचे रहेंगे, मुझे लगता है उन लोगों को सोचने की ज़रूरत है कि न्यू इंडिया में ये डिवाइड्स धराशायी हो रही हैं और आप सुरक्षित नहीं रहेंगे अगर आप आवाज़ नहीं उठाएँगे आज ऐसे वाक्यों और वारदातों के ख़िलाफ़।
हम्म। ठीक बात है। अभी तक तो ये ये था कि लोगों को लग रहा था कि ये शायद एक धर्म को पहचान के मॉब लिंचिंग होगी पर वो धर्म नहीं पहचानेगा वो तो एक बार होने की बात है कि
नहीं ना, ऐसे ऐसे लोगों की संख्या बढ़ रही है और उनका मनोबल बढ़ रहा है जो कानून को अपने हाथ में लेकर के हत्या कर रहे हैं।
मनोबल बढ़ रहा है। एग्जैक्टली
और आप उसके पीछे तर्क देखिए कि वो जो मारने वाला है वो कह रहा है कि सपने में भगवान ने हमसे कहा था कि ये राक्षस हैं, इनको मार डालो। आप देखेंगे ये वही तर्क है जो भाजपा और संघ परिवार हमेशा उठाते रहे हैं कि हम बाबरी मस्जिद इसलिए गिरा देंगे कि हम न्यायालय को नहीं मानते, हमारे स्वप्न में आया था कि भगवान राम की जगह वही है।
हम्म।
तो ये ये जो कानून को हाथ में लेने और खुद ही निपटाने, खुद ही मार डालने की प्रवृत्ति है, ये खतरनाक।
उस गाँव में एक बड़ी हाँ।
मैं एक एक सिर्फ डेटा देना चाहूँगी अतुल, क्योंकि अगर आप देखें जो हेट ट्रैकर जो आजकल काफ़ी सारी वेबसाइट्स हैं, सरकार ये सरकारी आंकड़े नहीं दे रही हैं।
हाँ। हाँ।
जो काम रिकॉर्ड होना चाहिए, जो आंकड़े रिकॉर्ड होने चाहिए, वो सरकारी आंकड़े उपलब्ध नहीं है। लेकिन जो कुछ एन वगैरह हैं या जो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, जो अनाधिकारिक रूप से जुगाड़ रही हैं 2015 में मॉब लिंचिंग के तेरह घटनाएँ हुई थी, जिसमें उनचास विक्टिम थे, ग्यारह मौतें हुई थी।
हम्म।
2017 में 43 वाक्य हुए, जिसमें 108 लोगों को पीटा गया, नफरत का शिकार बनाया गया, तेरह मौतें हुई। पिछले साल 31 ऐसे वारदातों में सत्तावन विक्टिम्स हुए, तेरह मौतें हुई। मुझे लगता है दो चीज़ें काम कर रही हैं। एक तरफ कानून को लोग क्यों हाथ में ले रहे हैं, ये हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की फेलियर को, जो चरमराई हुई क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, वो भी दिखाता है कि लोगों को लगता है कि कंगारू अदालतों में शायद इंसाफ मिलना ज़्यादा आसान है, ना कि अदालतों में दरवाज़ा खटखटा के।
ठीक बात। आसान है।
दूसरा, लोगों की जो एस्पिरेशंस है, देखिए आज की तारीख में जो हमारी इक्विटी गैप है, जो हमारे अमीरों गरीबों की जो गैप है, कहीं ना कहीं वो असर डाल रहा है। आप, आप ए, एक सोसाइटी के तौर पर आप वल्नरेबल हो रहे हो, आप खुली हवा में सांस नहीं लेते हैं, आपको गंदा पानी मिलता है, जो बेसिक सुविधाएँ, जो बेसिक अधिकार होनी चाहिए वो नहीं है। 2020 तक भारत विश्व भर के सबसे वल्नरेबल इकोनॉमीज़ में शामिल हो जाएगा और उसमें जब आप 130 करोड़ लोगों के बोझ की बात करेंगे तो ये सोशल फ्रिक्शंस, जातीय फ्रिक्शंस के साथ मिलेंगी और उसमें आप डाल लीजिए कि ये जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का नहीं होना, तो सब कुछ मिलाकर ये एक बहुत भयंकर वाला जो कॉकटेल नज़र आ रहा है।
हम्म। चरमराने वाली स्थिति पूरी बन रही है, ठीक बात है। इसमें एक और चीज़ मैं इसी जो शिवपुरी वाली घटना थी उसमें एक और पहलू था उसका। शिवपुरी को बहुत लंबे समय तक गुना शिवपुरी की लोकसभा कंस्टिट्यूंसी है जिसको एक राज परिवार जो ज्योतिरादित्य सिंधिया का राज परिवार है वो रिप्रेजेंट करता आया। एक स्टोरी भी हम लोगों ने की थी उस पर इलेक्शन से पहले लोकसभा की और जो मतलब इंडेक्स पे ह्यूमन इंडेक्स पे जो आंकड़े थे डराने वाले आंकड़े थे कि एक और महाराजा जो कि पूरे देश में उनके उनको एक एक छवि है और ये है बिना किसी विरोध के जीतते रहे हैं लगातार आज़ादी के बाद से कोई चुनौती देने वाला नहीं। उनकी अपनी कंस्टिट्यूंसी की हालत इतनी बुरी थी और इस पर्टिकुलर घटना में मैं देख रहा था कि 24 घंटे तक ज्योतिरादित्य सिंधिया को याद भी नहीं है ज़रूरत नहीं समझ में आई आया कि इस पर कोई हमें मुझे बोलना चाहिए कोई बयान देना चाहिए या कुछ कहना चाहिए। इस बीच में प्रियंका गांधी का बयान आ गया सबका ट्वीट आ गया ये वो 24 घंटे बाद ठीक जब ये रेगुलर लगा तो एक काम चलाऊ सा वो ट्वीट किया गया कि मुझे मैं उम्मीद करता हूँ कि सरकार कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेगी दुखद घटना ये वो। उसकी लैंग्वेज से आपको लग जाएगा कि चिंता और ये सारी तो बात की चीज़ें हैं। करने की जो कोशिश हो रही है वो ये हो रही है कि मैं उसी मध्य प्रदेश का मैं पॉलिटिकल स्टेक का होल्डर हूँ कोई और वहाँ का मुख्यमंत्री है तो वो लड़ाई को आप बहुत साफ पढ़ सकते हैं उसमें कि मैं इस प्रदेश की सरकार से उम्मीद करता हूँ वो तुम्हारी सरकार नहीं है वो तुम्हारी पार्टी की सरकार है।
हम्म हम्म।
लेकिन वहाँ पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ऐसी फ़र्ज अदायगी की कि ऐसे ऐसे लोग प्रधान और अगर आप चुनाव वहाँ से हार गए एक बार तो फिर वहाँ की जनता से आपका कोई लेना देना नहीं है, वो बाहर में जाए आप उसके बाद। तो आप मतलब ऐसे ऐसे लोग महाराजा बने और सत्तर साल से उस पूरी आबादी के के ऊपर राज करते हुए आ रहे हैं। वो ये अपने आप में इस पूरे उसका बहुत दूसरा और अजीब सा पहलू है।
तो ये तो देखिए, ये तो एक एपथी जो है, ये अपने आप में एक समस्या है और ये आज की तारीख में अगर कांग्रेस एक बतौर विपक्ष खड़ा नहीं हो पा रही है एक पार्टी ये तमाम चीज़ें रिफ्लेक्ट करता है।
ठीक बात।
आप राजस्थान में देख ले, पहलू खान के पूरे मामले को। भाई आप उसमें आप कह सकते हैं कि भाई मॉब लिंचिंग अगर मौजूदा सरकार की वजह से, नीतियों की वजह से बढ़ी हैं, वहाँ अगर कांग्रेस की सरकार आ गई है, लेकिन पहलू खान के मामले में इंसाफ क्या हो पाया? यही हेट ट्रैकिंग ऑफिशियल फिगर्स जो हैं वो बताती हैं कि मैक्सिमम केसेस में कम से कम 40 से 43 फ़ीसदी जो विक्टिम्स हैं दरअसल वो दलित या माइनॉरिटीज़ हैं अल्पसंख्यक हैं।
हम्म।
तो मध्य प्रदेश में अब कमलनाथ की सरकार है जो कह रहे हैं कि मॉब लिंचिंग पर हम कानून लेकर आएँगे और मुझे लगता है कि इस पर जो है आज हर राज्य को चाहे किसी भी पार्टी की हो इस पर तुरंत से तुरंत आप कानून लाए और कानून वो आप सिर्फ़ कागज़ी कार्रवाई के लिए ना लाए क्योंकि जिस भीड़ को आपने ये इजाज़त दे दी है कि वो कानून को बिल्कुल उनकी धज्जियाँ उड़ाकर निहत्थों पर आप वार करें और किसी की जान लेकर आप पे हो सकता है कि कल को कोई मंत्री आकर आपको फूल की माला डालकर आपको सम्मानित कर जाएँ।
ठीक बात। हम्म।
इस मानसिकता से भी आप जूझ रहे हैं। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है इस वक्त।
ठीक बात। अनिल जी आपका क्या कहना है? ज्योतिरादित्य सिंधिया और ये मतलब मैं एक राजनीतिक वर्ग की जो अपथी है पूरी।
नहीं नहीं मैं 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 नहीं नहीं ये ये देखिए जो ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनका परिवार रहा है ये जब महाराजा थे फुल फ्लेजेड तो भी उनकी कोई अच्छी प्रोग्रेसिव भूमिका नहीं थी।
हम्म।
सिंधिया परिवार हमेशा से अंग्रेज़ों का साथ देता रहा है। यहाँ तक कि झांसी की रानी अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में झांसी की रानी के खिलाफ अंग्रेज़ों का साथ दिया इस परिवार ने। तो ये उम्मीद करना कि ज्योतिरादित्य इस मामले में बहुत संवेदनशील हो जाएँगे और कुछ करेंगे तो ये बेमानी है। मैं दूसरी बात कह रहा हूँ।
हम्म।
मैं ये कह रहा हूँ कि अब ऐसे पॉलिटिशियन जो सामान्य घरों से आते हैं, गरीब घरों से आते हैं और गरीब जनता के बीच से आते हैं, उनके भीतर भी ये टेंडेंसी बढ़ रही है कि वो सिर्फ़ उन्हीं लोगों की चिंता करते हैं जो उनको वोट देते हैं।
हम्म।
जो नहीं वोट देते उनको साफ़ कह के लौटा देते हैं कि काम कराने आए हो, तुमने तो वोट हमको नहीं दिया था, भागो।
वोट भी नहीं दिया था।
तो ये मतलब जनता को बांट के देखना कि ये हमको जिताने वाली जनता है, ये हमको हराने वाली है, ये हमको वोट देने वाली है, ये चलन बढ़ा है जो राजनीति के लिए बहुत खतरनाक।
ठीक बात। हम अपने अगले विषय की तरफ़ बढ़ते हैं जो कि अमेरिका के ह्यूस्टन शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यक्रम हुआ, हाउडी मोदी एनआरजी स्टेडियम में ये कार्यक्रम हुआ और इस कार्यक्रम में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भी शिरकत की। तो ये जो पूरा कार्यक्रम रहा, करीब बताया जा रहा था कि करीब अड़तालीस हज़ार, पचास हज़ार के आसपास भारतीय पहुँचे वहाँ पर। एक चीज़ ये रही स्मिता की डोनाल्ड ट्रंप के लिहाज से ये एक अच्छी चीज़ मानी गई कि उनकी अपनी जो चुनावी साल साल में है तो एक एक इतनी इन्फ्लुएंशियल कम्युनिटी, इतनी बड़ी कम्युनिटी वहाँ पे है तो उससे उनको फ़ायदा मिल सकता है, समर्थन मिल सकता है, आर्थिक सहयोग मिल सकता है। इसके बावजूद भारत के लिहाज से देखा जाए तो उस कार्यक्रम से हालाँकि नरेंद्र मोदी इस मामले में इवेंट जैसी तमाम चीज़ें लगातार करते आए हैं लेकिन भारत के लिहाज से उसमें हासिल वो इतने बड़े इवेंट या इतने बड़े मेगा शो से क्या लगता है आपको हुआ?
देखिए, निश्चित रूप से पब्लिक रिलेशंस के तौर पर अगर आप देखें पीआर के प्रिज्म से तो ये नरेंद्र मोदी की अपनी घरेलू ऑडियंस के लिए, अपने वोटर्स के लिए ये एक बहुत बड़ा पीआर एक्सरसाइज था कि आप एक अमेरिकी राष्ट्रपति के साथ ये पहली दफ़ा हुआ था कि कोई सर्विंग अमेरिकन राष्ट्रपति किसी भारतीय प्रधानमंत्री के साथ ये लार्जेस्ट अटेंडेड एक फॉरेन लीडर की इवेंट में शामिल होता है और ख़ास करके जो आखिरकार स्टेडियम में हाथ पकड़कर लैप ले रहे होते हैं दोनों।
हाँ।
देखिए, उसमें पॉलिटिकली जो है उसमें बहुत सवाल खड़े किए जा सकते हैं और जो सवाल आनंद शर्मा सरी के नेताओं ने खड़े भी किया कि अभी तक आप वहाँ पे बाई पार्टीजन रिश्तों की बात करते थे, डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के सपोर्ट की बात करते थे, लेकिन इस तरह के रैली में जाकर क्या आपने डोनाल्ड ट्रंप को कहीं इंडोर्स किया कि हम चाहते हैं कि 2020 के चुनावों में डोनाल्ड ट्रंप की वापसी हो?
हम्म। और प्रधानमंत्री ने एक जगह कहा भी कि अब की बार ट्रंप सरकार।
जी, ये अगर आपको याद हो कि वो डोनाल्ड ट्रंप भी आकर कह चुके हैं हिंदू अमेरिकन्स की रैली में अब की बार मोदी सरकार करके।
ये हाँ। हम्म। हम्म।
डोनाल्ड ट्रंप की जो देखिए आपने उनका जो जिक्र किया, इंडियन कम्युनिटी वहाँ पे लगभग चार मिलियन है आज अमेरिका में, जो ऑलमोस्ट उनकी 1.3 परसेंटेज पॉपुलेशन है अमेरिका की। और अगर आप ह्यूस्टन की बात करें, ह्यूस्टन में देखिए जहाँ पर ये रैली हुआ वो हैरिस काउंटी, वो दरअसल 2016 में डोनाल्ड ट्रंप हार गए थे और 1976 में जिमी कार्टर को लास्ट दफ़ा जो है डेमोक्रेट्स ने जीता था टेक्सास में, तो ये लार्जली रेड स्टेट था रिपब्लिकन्स का। लेकिन इस दफ़ा ऐसी हवा बह रही है क्योंकि अगर हैरिस काउंटी आप हारते हैं तो माना जाता है वो टेक्सास का की होता है, टेक्सास की चाबी होती है। तो पहली बार डेमोक्रेट्स को लग रहा है कि शायद ये सीट जो है वो वापस से जीत सके। दो और ऐसे स्विंग स्टेट्स हैं, पेंसिल्वेनिया है, मिशिगन है, जो बहुत क्रूशल होंगे 2020 के चुनावों में।
हम्म।
उन स्टेट्स में भी जो है इस वक्त थोड़ी रिपब्लिकन्स की हालत डामाडोल चल रही है और डेमोक्रेट्स को लग रहा है कि वो उन स्टेट्स को वापस अपने लिए खींच सकते हैं।
हम्म।
इन सब के मद्देनज़र डोनाल्ड ट्रंप के लिए ज़रूरी था कि वो इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी को जाकर वहाँ पर उनको वू कर सके।
हम्म।
हालाँकि लोगों को ये भी याद रखना चाहिए कि आज की तारीख में ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी अब एक साथ एक ही दिशा में वोट देती है।
हम्म।
ये बात भी है कि अब तक ज़्यादातर जो वोट शेयर है वो डेमोक्रेट्स के लिए जाता था, लेकिन वो वोटिंग पैटर्न्स में भी डिफरेंसेस आ गए हैं। नरेंद्र मोदी के लिए देखिए ये पीआर एक्सरसाइज तो ज़रूर है बहुत बड़ा, क्योंकि लगभग साठ हज़ार लोग वहाँ पर जुटे और जिस तरीके से ये तमाम बयानबाजी की गई, एक रो गुलाबी पिक्चर जिसका हमने पहले जिक्र किया किया गया कि भाई आप आइए, भारत में सब कुछ ठीक है, आप मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, लेकिन भारत दबाव में है इस वक्त अमेरिका से।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है।
और डोनाल्ड ट्रंप को अगर आप उनके बातों को, उनके शब्दों को अगर गॉस्पेल ऑफ ट्रूथ की तरह ट्रीट करते हैं तो फिर आप नाइव होंगे, आप फिर गलती कर रहे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप एक वो जो विंड विंड मिल्स होती है ना कि हवा जिस रुख, हवा के रुख के साथ बदल जाते हैं, तो ये दिमाग में रखना बहुत ज़रूरी है।
हाँ ठीक बात। हम्म। बदल जाते हैं। इसमें एक और चीज़ मेरे दिमाग में आया कि जो जिस तरह से प्रधानमंत्री ने कहा कि अब की बार ट्रंप सरकार, ऐसा लग रहा है कि या तो इनको पूरी तरह से इस बात का भरोसा है कि ट्रंप ही चुनाव जीतने जा रहे हैं, क्योंकि बर्नी सैंडर्स ने खुलेआम अपनी नाराज़गी ज़ाहिर कर दी है कश्मीर को लेके, या जो भी उनका बयान आया जो कि एक तरह से भारत के पक्ष में नहीं आएगा जा रहा है। ऐसी स्थिति में अगर डेमोक्रेट्स किसी भी तरह से जीतते हैं या चुनाव अगली सरकार डेमोक्रेट्स की बनती है, राष्ट्रपति डेमोक्रेट्स का आता है, तो भारत की कूटनीति के लिहाज से ये कितना बड़ा आ, कितनी बड़ी गलती है कि ओपनली किसी एक पार्टी को दू, दूसरे देश के किसी एक पार्टी को, वो भी जो दुनिया का चौधरी होने की हैसियत रखता है, उसमें किसी एक को एंडोर्स करना, ये कूटनीतिक भूल जैसा भी साबित हो सकता है।
ये मुझे लगता है कि मूलतः एक परफॉर्मेंस जैसी चीज़ थी और जिसके मोदी ने या भारत ने, भारत का प्रतिनिधित्व करने वाला जो क्लास है मोदी के प्रभाव में, उसने ढंग से सोचा नहीं कि इसके रिपरकशंस क्या होंगे। ये बिल्कुल ऐसी बात है कि मान लीजिए ट्रंप जीत भी जाएँ, दोबारा आ जाएँ, तो भी ट्रंप का रवैया वो नहीं रहने वाला है जो आज है। वो तात्कालिक अपने देश की व्यापारिक और सैन्य ज़रूरतों के हिसाब से बदलेगा।
हम्म।
और नहीं जीतते हैं, कोई दूसरी सरकार आती है, तब तो और ख़राब होने वाला है, क्योंकि आपने खुलेआम एक पार्टी के साथ अपनी पक्षधरता जाहिर की।
हम्म। हम्म।
तो ये दोनों स्थितियों में भारत के लिए घाटे का सौदा होने वाला है।
ठीक बात।
और ये सबसे बुरी बात इसकी ये है, मैं मैं इसको बहुत अंतर्राष्ट्रीय नज़रिए से देखने के बजाय इसका सबसे ख़तरनाक पहलू ये मानता हूँ कि घरेलू फ्रंट पे आप तमाम तरह की नाकामियों से इस समय दबे जा रहे हैं और आप जा कर के वहाँ ढिढोरा पीटते हैं कि all is well, everything is fine, पाँच सात भाषाओं में बताते हैं।
सब ठीक है।
तो ये एक बहुत ख़तरनाक बात है कि समस्याओं को एड्रेस करने के बजाय इवेंट से, प्रोपेगेंडा से उनको ढकने की कोशिश करना और कहना कि सब ठीक है, ये एक बहुत ही उस तरह का डेंजरस किस्म का संकेत है।
हम्म।
और ये अकेले मोदी नहीं कर रहे हैं। ये अभी कोई ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक स्टडी हुई है जिसमें बताया गया है कि सत्तर देश ऐसे हैं जो प्रचार माध्यमों का और सोशल मीडिया का इस्तेमाल वहाँ की सरकारें खुद, वहाँ के जो जो राष्ट्राध्यक्ष हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वो अपने एजेंडे को पुश करने के लिए, झूठ फैलाने के लिए, ओपिनियन को ट्विस्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये इसके निहितार्थ बड़े गहरे हैं। आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि इस तरह की चीज़ें और बढ़ने वाली हैं और लोगों की दिक्कतें भी बढ़ने वाली हैं।
ट्रंप के लिहाज से स्मिता, मोदी के साथ जो उनकी बात बैठक हुई उसमें उन्होंने कहा कि साफ साफ कि मुझे भरोसा है कि अपने मसले भारत पाकिस्तान आपस में बैठ के निपटा सकते हैं और ये सब करके, तो एक तरह से ये माना गया कि ठीक है, अमेरिका ने मान लिया कि ये एक तरह से द्विपक्षीय मामला है और वो आपस में। अगले ही दिन जब इमरान खान के साथ वो आदमी बैठता है तो वो बयान देता है कि अगर दोनों लोग राज़ी हों तो मैं तो एकदम तैयार हूँ मीडिएट करने के लिए और मेरी तो इसमें मात अपना मेरा खुद की दिलचस्पी है। भारत की मीडिया ने तो जैसे भी चीज़ों को रखा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं था कि इतने बड़े हंगामे, इतने बड़े आयोजन और सबके बाद भी क्लियर टर्म में ट्रंप ने भारत के लिए कुछ कह दिया हो।
देखिए ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा था कि शायद कोई ट्रेड पर बात बन जाए, कारोबार का जो है एक पार्शियल डील हो जाए, भारत को वापस से जो है पार्शियली कम से कम बहाल कर दिया जाए जीएसपी पर, जो जनरलाइज सिस्टम ऑफ़ प्रेफरेंसेस है, जिस लिस्ट से भारत को हटाया गया था कुछ महीने पहले।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और क्योंकि उससे भारत को असर पड़ता है एज अ डेवलपिंग इकोनॉमी। लेकिन कश्मीर का जो मसला है उसमें देखिए सिर्फ़ एक अंतर आया है। डोनाल्ड ट्रंप ने जब कुछ महीने पहले जब इमरान खान का वॉशिंगटन दौरा हुआ और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अपने कॉन्वर्सेशन का ज़िक्र किया, जिसमें उन्होंने कहा कि ओसाका में जब उनकी जी ट्वेंटी शिखर वार्ता के दौरान नरेंद्र मोदी से बातचीत हुई थी तो नरेंद्र मोदी ने उनसे अनुरोध किया था मध्यस्थता के लिए, जिस खबर का हमने देखा कि यहाँ पे नई दिल्ली विदेश मंत्रालय ने
हम्म हम्म बिल्कुल।
काफ़ी बयान आया हाँ।
जमकर खंडन किया। उसके बाद से वो कश्मीर का ज़िक्र कर रहे हैं। ये नहीं कह रहे हैं कि भारत ने मध्यस्थता के लिए कहा है, उसे एक तरीके से कंडीशनल कर दिया कहते हुए कि अगर दोनों नेता हम मुझसे कहे तो मैं मध्यस्थता करने के लिए तैयार हूँ।
तैयार हूँ।
और वो एक ही वाक्य में बार बार इमरान खान को भी जोड़ते हैं और नरेंद्र मोदी को भी जोड़ते हैं, कहते हैं दोनों मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, दोनों के साथ मेरे अच्छे रिश्ते हैं।
मोदी को भी। हम्म। हम्म।
क्योंकि देखिए अफ़गानिस्तान में उनकी टुकड़ियाँ मौजूद हैं।
हम्म हम्म।
2020 के उनके चुनावों के लिए उनके दो बड़े वायदे हैं। एक कि जॉब्स, नौकरियाँ बढ़ सकें अमेरिका में, और जिसके लिए उनके लिए ज़रूरी है कि चीन के साथ जो भी कारोबारी मसले हैं उनको अपने शर्तों पर सुलझा सकें। वो भी फ़िलहाल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है।
हम्म।
कारोबारी युद्ध जो है वो उसमें तलखियाँ बढ़ रही हैं।
चल रहे
दूसरी बात यह है कि उन वो चाहते हैं कि अमेरिकी जो फ़ौज वहाँ अफ़गानिस्तान में मौजूद है वो वापस आए। इस इस बाबत जो बातचीत चल रही थी उनके राजदूत ज़ालमे खलीलज़ाद और तालिबान के बीच में, वो भी पटरी से उतर गई।
हम्म। उतर गए।
तो इन सब के बीच में अभी भी अगर उनकी पाकिस्तान पर निर्भरता बनी हुई है अफ़गानिस्तान में लेकर, तो वो ऐसा कुछ भी बहुत ज़्यादा बयान नहीं देंगे जिससे कि पाकिस्तान, इमरान खान पूरी तरह से जो है उनसे नाराज़ हो जाए।
इमरान खान पाकिस्तान नाराज़ हों।
और मुझे लगता है भारत के लिए चिंताजनक बात यह है कि अगर आप देखें मध्यस्थता को लेकर तो वो जो भी बातें करते हैं, देखिए उनके बड़े बड़े ख्वाब हैं और वो कह भी चुके हैं कि मुझे तो बहुत सारे ऐसे मसले हैं जिस पर नोबेल शांति पुरस्कार मिलना चाहिए।
ठीक बात। हम्म। हाँ।
तो वो कोरिया के साथ भी वो उम्मीद करते हैं कि कभी कोरिया के मसले पर उनको नोबेल पुरस्कार मिल जाए, वो नहीं तो कश्मीर पर।
मिल जाएगा।
शिनानीगंज उनको बहुत पसंद है कि कोई भी चीज़ ग्रैंड हो, कोई भी चीज़ स्पेक्टाकुलर हो।
हम्म।
लेकिन जो दो चीज़ों पर मुझे लगता है भारत को चिंता करनी चाहिए कि एक, जब भी पाकिस्तान से आ रहे आतंकवाद की बात वो करते हैं तो उसमें वो गार्डेड नज़र आते हैं। वो वो लहजा नहीं होता है जो भारत सुनना चाहे या जिसकी भारत पूरी दुनिया भर में जाके बातचीत करता है।
हम्म। बात करता है, ठीक बात।
दूसरा, ईरान बार ईरान को लेकर बार बार अमेरिका निशाना साध रहा है, कह रहे कि Iran is the largest exporter of terror.
Terror हाँ।
यही बात उनके जो विदेश मंत्री हैं माइक पोम्पियो, जब दिल्ली आए हुए थे, जयशंकर के साथ बैठकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, एक आखिरी सवाल में, पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर जयशंकर ने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया, लेकिन एक आखिरी सवाल के जवाब में अचानक से रिमार्क स्लिप इन करते हुए पोम्पियो बोलकर चले गए कि Iran largest exporter of terror है, जबकि वो उस परिभाषा से भारत जो है वो सम्मत नहीं है।
ठीक बात। हाँ।
तो ये भी एक बड़ा एरिया है जो मुझे लगता है भारत को यहाँ पर जिस पर गौर करनी चाहिए।
ठीक बात। इसमें एक और चीज़ है मतलब मुझे लगता है कि भारत के लिहाज से जो छोटी सी एक एक और खुशी की बात वो थी कि बहुत उम्मीद की जा रही थी कि कश्मीर में जो लॉकडाउन चल रहा है, जो लोगों के अधिकारों का एक तरह से कर्फ्यू है, चालीस पचास दिन हो गए, उसका ज़िक्र अमेरिकन मतलब अमेरिकी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ़ से नहीं किया गया इतने बड़े आयोजन में, जबकि ये माना जा रहा था कि शायद कहीं एक एम्बेरसिंग सिचुएशन कश्मीर को वहाँ के ह्यूमन राइट्स की जो सिचुएशन उसको लेकर खड़ा किया जा सकता है, वो एक छोटी सी चीज़ होगी। लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जो पाकि, पूरा पाकिस्तान और ईरान का जो इक्वेशन है जिसको अमेरिका साध रहा है, अभी तक कोई ऐसा बयान एक भी आया नहीं है कि जिसमें भारत बार बार ये बात कहता है कि मेरे हमारे पड़ोस में ये है, लेकिन अमेरिका ने कभी उससे उसको इस तरह से इंडोर्स नहीं किया।
अमेरिका क्यों इंडोर्स करेगा? अमेरिका की जो लीडरशिप है इसमें एक निहायत नॉन सीरियस और एक ऐसे ऐसे आदमी के हाथ में है कि आप कह नहीं सकते। जैसे अभी हमने कुछ दिन पहले जर्नलिस्ट खाशोगी के मामले में देखा, सऊदी एम्बेसी के भीतर उस जर्नलिस्ट के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते हैं और ट्रंप कहते हैं कि अगर ऐसा हुआ है तो हम पता नहीं क्या कर देंगे, जलजला ला देंगे।
हम्म, हाँ हाँ।
बाद में साबित होता है कि वो हुआ है।
और वो पलट जाते हैं।
तब ट्रंप कहते हैं कि हमको, मैंने बात की है वहाँ के सुल्तान से और शेख से कि हमको 400 करोड़, चार, पता नहीं कितने अरब का फ़ायदा होने वाला है तेल व्यापार में, उन्होंने तेल की कीमतें कम कर दी हैं, हम अपने अपने नागरिकों का इतने उनका हित देखें या एक जान को देखें।
बिज़नेस को ले आके उस
तो ये एक ऐसा आदमी है कि उससे आप उम्मीद नहीं कर सकते कि वो आपके मुद्दे हल करने के लिए करेगा।
ठीक बात। इंडोर्स करेगा।
वो तो जब कोई दबाव होगा और उसका कुछ ऐसा दबाव होगा जिस तरह का वो स्मिता कह रही हैं कि उनको अपनी फ़ौजों को वापस बुलाना है और बिना वो पाकिस्तान को साथ लिए संभव नहीं है।
संभव नहीं है। ठीक बात।
तो लेकिन हाँ, यूएन में एक अच्छी बात हुई है कि यूएन ने कश्मीर में जो स्थिति है उस पर चिंता जताई है और वहाँ जो कर्फ्यू है, वहाँ जो लोगों को डिटेन किया गया है, उस स्थिति को जल्दी ख़त्म करने की बात की है।
टेलीकम्युनिकेशन कट ऑफ़ है।
अब देखना है कि इंडियन गवर्नमेंट इस पर कैसे रिस्पॉन्ड
हम्म। हाँ।
यही बात कल ही देखिए व्हाइट हाउस से एक और स्टेटमेंट आई है, स्टेट डिपार्टमेंट से स्टेटमेंट आई है, जो उनके US assistant secretary of state हैं एलिस वेल्स, उनकी तरफ़ से भी कहा गया कि कश्मीर में वापस से वहाँ पे जो मानवाधिकारों की स्थिति बनी हुई है उसको लेकर चिंता जताई गई है।
करती है।
कहा गया है कि जो नेताओं को गिरफ्तार किया गया है उनको छोड़ा जाए।
हाँ। छोड़ा जाए।
तो रैली में हम उम्मीद नहीं कर रहे थे कि कश्मीर पर कोई बात होती, क्योंकि ट्रंप ट्रांजैक्शनल हैं।
हाँ।
देखिए ट्रंप को बिजनेस चाहिए, कारोबार चाहिए, मानवाधिकार नहीं चाहिए।
हाँ। <laughs> हाँ।
उनको अगर ट्रंप टावर मिलते हैं तो वो उससे खुश हैं।
ठीक बात।
लेकिन मुझे लगता है कि मीडिया को भी सोचना चाहिए कि इंडियन मीडिया को भी जिस पेट्रोनाइजिंग टोन में उन्होंने कहा कि कोई अगर पाकिस्तान से आ रहे आतंकवाद की सवाल पूछता है तो वो डॉन नरेंद्र मोदी को कहते हैं कि आप कहाँ से ढूंढ लाते हैं ऐसे पत्रकारों को।
हाँ। बड़े अच्छे अच्छे जर्नलिस्ट आपने रख रखे हैं अपने यहाँ।
जी, और यही बात उन्होंने इमरान खान को भी कही थी पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के संदर्भ में। तो अगर कोई भी इंडियन मीडिया या इंडियन जर्नलिस्ट ये सोचे कि दरअसल वो तारीफ कर रहे हैं तो वो फिर किसी लाला लैंड में रह रहे हैं, क्योंकि ट्रंप बाकायदा
<laughs> इंडिया टुडे ने बच्चे उसको कैंपेन बनाने की कोशिश की कि वो हमारी तारीफ़ मतलब उनको ये बात समझ में क्यों नहीं आई?
देखिए तो वो मतलब ये एक सरकाजम है, अगर ये समझ में नहीं आती है तो ये बहुत अफसोसनाक है।
ठीक बात। एक और सरकाजम छोटा सा हुआ उस पर भी छोटी सी टिप्पणी उसके बाद इस विषय को हम ख़त्म करेंगे। एक डेमोक्रेट सांसद ने जब वो कार्यक्रम चल रहा था वहाँ पर मोदी बगल में खड़े हैं और वहाँ पर उसने इंडिया के डेमोक्रेसी की तारीफ़ में फिर नेहरू और गांधी का ज़िक्र लाया और वो बड़ी असहज करने वाली और चेहरे को पढ़ के मतलब डिप्लोमेसी का बहुत बड़ा हिस्सा बॉडी लैंग्वेज और उन सब चीज़ों से तय होता है तो नरेंद्र मोदी के चेहरे और उनके माथे के शिकन को समझा जा सकता था। कि वो एक असहज करने वाला ज़िक्र आ रहा है नेहरू गांधी। पर सत्तर सालों में अगर डेमोक्रेटिक लिहाज से इंडिया की रिस्पेक्ट यूएन से लेके और इंटरनेशनल किसी फोरम में होती है बार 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 इंडिया की डेमोक्रेसी की चर्चा होती है तो वो इसीलिए शायद है क्योंकि जिन जिन परंपराओं को जिन इंस्टीट्यूशन को जिस तरह से थर्ड वर्ल्ड कंट्री होते हुए भी इतनी बड़ी आबादी होते हुए भी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को इंडिया ने बचाकर और एक सक्सेसफुल जर्नी रही डेमोक्रेसी की उसके पीछे उन तमाम चीज़ों की भूमिका है जो नेहरू के वजह से आई देश में या और उन तमाम उस समय के पॉलिटिकल क्लास की वजह से आई।
हम्म।
ऐसा लगता है कि मतलब नरेंद्र मोदी जैसे लोग जो कि उन तमाम चीज़ों के लाभार्थी हैं आज, उन सिस्टम्स के लाभार्थी हैं, उसके बावजूद उन चीज़ों की कोई कदर नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो वो जानबूझकर लाया गया था वहाँ पर एक डेमोक्रेटिक या फिर एक असहज करने वाली स्थिति की मतलब बिना एकदम पूरा वॉकओवर नहीं दे देना है किसी को।
नहीं।
नहीं देखिए आप मोदी अमेरिका के किसी पार्लियामेंटेरियन के दिमाग को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं?
हाँ।
और अगर वो सहज तरीके से नेचुरल तरीके से
और वो भी वो देश जो अपने को चौधरी समझता है वो वो मान के चलता है कि उसके ऊपर कोई नहीं है।
हाँ हाँ और अगर वो नेचुरल तरीके से भारत के बारे में कोई भी बात करेगा तो गांधी, नेहरू, यहाँ का फ्रीडम स्ट्रगल, यहाँ की डेमोक्रेसी, यहाँ की स्पिरिचुअलिटी, इसकी बात किए बिना रह कैसे सकता है? मुझे लगता है कि जिस असहजता की बात आप कर रहे हैं वो वो भी नाटक है, क्योंकि मूलतः भारतीय जनता पार्टी और मोदी ने तो इन सब जो आइकन्स हैं जिनसे वो असहमत हैं, जिनके वो विरोध में हैं, उनका इस्तेमाल करने की कोशिश की है। अब बीजेपी का एक बड़ा सेक्शन गोडसे, गांधी की हत्या करने वाले गोडसे को अपना हीरो मानता है, लेकिन नरेंद्र मोदी की चरखा काटते हुए तस्वीर आपको सारी दुनिया में दिखाई देगी।
हम्म।
स्वच्छ भारत अभियान में गांधी जी के चश्मे का इस्तेमाल किया जाएगा, 150वीं जयंती भी मनाई जाएगी।
हम्म।
इसी तरह से आप देखेंगे अंबेडकर धुर खिलाफ हैं आरएसएस के, भगत सिंह की बिल्कुल दूसरी विचारधारा है, लेकिन इन सबको इस्तेमाल करने की कोशिश बीजेपी करती रहती है।
ठीक बात। स्मिता आपका ये जो ज़िक्र आया इस पर क्या नज़रिया है?
देखिए ये आ, आपको याद हो कि जब 2018 में inaugural US India two plus two dialogue हुआ था जिसमें कि माइक पॉम्पियो और जेम्स मैटिस थे डिफेंस सेक्रेटरी और सुषमा स्वराज निर्मला सीतारमण के साथ बैठक की थी उनके भी ओपनिंग रिमार्क्स में ज़ोर दरअसल बाईपार्टिजन रिश्तों पर की गई थी पुरानी सरकारों के कॉन्ट्रीब्यूशन पर की गई थी। नेहरू का ज़िक्र आया था।
हाँ।
तो ये तो एक कंटिन्यूएंस है ये एक एक्सेप्टेंस है। देखिए भारत अमेरिकी रिश्तों में ठीक है ये बात भी आपको मानना होगा कि पिछले कुछ सालों में निश्चित रूप से भारत की पोजिशनिंग बदली है।
हम्म। हम्म।
अब वो सही है गलत है वो डिबेट अपने जगह अलग है। लेकिन जब बराक ओबामा नई दिल्ली में आए और नरेंद्र मोदी ने ओबामा के साथ मिलकर एक स्ट्रेटेजिक विजन डॉक्यूमेंट पेश किया जिसमें पहली बार इंडिया ने इंडो पैसिफिक पर एक क्लियर पोजीशन लिया चीन के विरोध करते हुए।
तो इस तरह की चीज़ें इस सरकार में हुई हैं जो नज़दीकियाँ और बढ़ी हैं।
हम्म।
मनमोहन सिंह और बराक ओबामा के बीच में एक नेचुरल केमिस्ट्री थी, एक सेरिब्रल अलायंस था, लेकिन कुछ दूरियाँ भी आई थी रिश्तों में।
हाँ।
तो बीच के कुछ पिछले कुछ सालों में एक गर्मजोशी देखने को मिली है।
हम्म।
लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं हो जाता कि जो पास्ट की सरकारें हैं उनकी जो कॉन्ट्रीब्यूशन है उसको आप भुला दें।
खारिज है। ठीक बात। हम अपने अगले विषय की तरफ़ बढ़ते हैं जो कि ग्रेटा थनबर्ग से जुड़ा है और स्वीडन की इस युवा जो एक्टिविस्ट ने हलचल मचाई है एनवायरनमेंट और एक्टिविज्म की दुनिया में उस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। एक तो ये जो भाषण था उनका कि वो कुछ लोगों का कहना है कि बहुत ही अलार्मिस्ट है कि दुनिया ख़त्म ही होने जा रही है अब। पर एक 16 साल की बच्ची से जो एक साल से छुट्टी लेके अपने स्कूल से लगातार ये काम कर रही है और अलग जगाने का काम, पर्यावरण के मामले में जागरूकता फैलाने का काम, आप उतने आर्टिकुलेशन की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? लेकिन उसकी इंटेंशन को तो इस लिहाज से उस पर सवालिया निशान तो नहीं लगाया जा जाना चाहिए।
बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। मुझे लगता है कि जो लोग आकर जो है ग्रेटा थनबर्ग को डम डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें खुद डोनाल्ड ट्रंप भी शामिल हैं, सार्कास्टिक उन्होंने ट्वीट किया कि ये she looks like a happy kid with a bright future ahead.
हाँ।
देखिए, ग्रेटा थनबर्ग को एक तो एस्पर्गर्स सिंड्रोम है और वो उसका मतलब ये नहीं है कि वो मानसिक रूप से बीमार है।
हाँ।
एक बीमारी हो सकती है ज़िंदगी में, वो अलग है।
हाँ उसका फेशियल एक्सप्रेशन इस वजह से ऐसा था।
एक एक 16 साल की बच्ची जिसने 8 साल की उम्र से क्लाइमेट चेंज को समझना शुरू किया, 11 साल की उम्र से वो सक्रिय हुई, डिप्रेस्ड हुई। पिछले साल एक ऐसे कंपटीशन जीता उसने और उस निबंध कंपटीशन को जीतने के बाद एक तरीके से दिशा देनी उसने शुरू की इस पूरे मुहिम को।
हम्म।
तो स्कूल में जो है उसने शुक्रवार के दिन जाकर और उसने स्वीडन के पार्लियामेंट के बाहर जाकर बाकायदा विरोध दर्ज किया, प्रोटेस्ट किया, कहते हुए कि 15% तक आप कार्बन एमिशंस को कट करें।
हम्म।
फिर जो है फ्राइडे कॉल देना शुरू किया जब बच्चे जाने लगे। इस साल मार्च में एक मिलियन बच्चे मोबिलाइज हुए पूरे विश्व भर में क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर। जो लोग कह रहे हैं कि ग्रेटा थनबर्ग अलार्मिस्ट है, मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि अब नहीं जागोगे तो कब जागोगे?
हम्म।
आप देख रहे हो कि क्या हालत है। आज हर दूसरा तीसरा बच्चा, मेरा गॉडसन है, पाँच साल का है, वो पिछले दो साल से, आप सोलह साल की लड़की की बात कर रहे हैं, वो इतना सेंसिटिव है, वो पिछले तीन सालों से हर दिवाली पर बाकायदा कार्ड्स बनाकर अपने पड़ोसियों को देकर आता है कि प्लीज़ आप क्रैकर्स ना जलाएं, आप ग्रीन दिवाली मनाएं। तो उस बच्चे को एक अंडरस्टैंडिंग है। क्यों?
हम्म।
क्योंकि वो हर तीसरे दिन नेबुलाइज़र लेकर अपनी सांसों को कंट्रोल कर रहा होता है।
नेबुलाइजर लेना पड़ता है उसको।
वो विंटर्स के वक्त में खुले पार्क में खेलना चाहता है तो उसकी माँ मना कर देती है, गैस मास्क पहनना पड़ता है। एक आप ग्लोबल स्टेज पर अगर कार्रवाई की बात कर रहे हो, आज रणनीति नहीं शुरू करोगे, काम नहीं करोगे, तो उसका असर कब देखने को मिलेगा?
ठीक बात है। हमारे सामने नरेंद्र मोदी जी जैसे लोग हैं जो लगातार पर्यावरण की चिंता में खोखली बयानबाजियों के उस्ताद हैं। फिर ट्रंप जैसे लोग हैं जो आखिरी मोमेंट पे आके कह देंगे कि हम भाड़ में जाए पेरिस एग्रीमेंट, हमको हाँ हम
वो तो क्लाइमेट चेंज मानते ही नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
मानेंगे नहीं। फिर हमारे साथ इसी में बोल्सोनारो जैसे लोग हैं जो कहते हैं कि जो भी ये कह रहा है कि ये अमेजन दुनिया का फेफड़ा है, लंग है, ये सब बकवास बाजें हैं, ये सब कॉलोनियल और माइंडसेट से पीड़ित लोग हैं और ये सब बकवास करने वाले। एक साथ पूरी दुनिया में जो लोग लीड कर रहे हैं उनका रवैया एकदम हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से नकारात्मक है, मतलब हासिल के नाम पे कुछ नहीं है। तो ऐसे में मतलब एक बच्ची और जो कि एक्टिविज्म कर रही है, और एक्टिविज्म में भी उसका पहला पहलू ही यही है उसका कि आपको सबका ध्यान खींचना है, सब तक कम से कम नज़र में तो आओगे, आपका मैसेज पहुँचे तो। तो फिर उसको लेकर जो ट्रंप का रवैया है कि वो सरकास्टिक हो जाते हैं, वो मतलब मैं अनिल आपसे टिप्पणी चाहूँगा, इसके बाद फिर हम अपने अगले विषय की तरफ बढ़ेंगे इस पर।
देखिए, ये जो अलग अलग देशों के जो प्रमुख हैं, उनका जो रवैया है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं।
पर्यावरण।
सीधी सी बात है कि अब ज़्यादातर देशों की जो सरकारें हैं, वो कारपोरेशंस चला रहे हैं। उनके पैसे से चुनाव जीता गया है और सरकारों की नीतियाँ बनाने में, बिगाड़ने में, उनके फैसले में कारपोरेट्स की बहुत बड़ी भूमिका है। और ये दुनिया का जो पर्यावरण तबाह हो रहा है, जो जल, जंगल, ज़मीन, कार्बन इमिशन, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? इसके लिए कारपोरेशंस जिम्मेदार हैं, क्योंकि बड़े पैमाने पे जो गाड़ियाँ कौन बना रहा है, नदियों को कौन एक्सप्लॉयट कर रहा है, जंगलों को काट के वहाँ पे अपने इंडस्ट्रियल यूनिट्स कौन बना रहा है, ज़मीन को एक्सकेवेट करके मिनरल्स कौन निकाल रहा है, तो वो नहीं बोलेंगे। और उन जो बोलना भी चाहते हैं पॉलिटिशियंस, उनके भीतर ये दुविधा होगी कि ये जो कारपोरेशंस हैं, जो जो जिनके पास इतना ज़्यादा पैसा है कि वो पूरे मुल्कों की किस्मत तय कर सकते हैं, सरकारें बना बिगाड़ सकते हैं, उनसे कैसे बैर लिया जा सकता है। तो ये आवाज़ एक ऐसे ही सेक्टर की तरफ से आनी थी पर्यावरण के पक्ष में जिसको लाभ हानि की चिंता न हो, जिसका गुस्सा पायस हो, पवित्र हो। तो ये बच्चों की तरफ से आई है आवाज़।
हम्म।
तो ये मतलब एक नेचुरल बात है, लेकिन एक बड़ी उस तरह की बात भी है, मार्मिक बात भी है कि वो वयस्क आबादी जिन्हें सचमुच दुनिया की चिंता करनी चाहिए थी, उसने छोड़ दी है।
ठीक बात। मतलब जिसको रास्ता दिखाना है वही फेल कर रहा है
और जिसको जिसको अभी खेलना चाहिए था, खाना चाहिए था, पढ़ना चाहिए था, वो अपने को इसमें झोंक रहे हैं।
मजबूरन।
लेकिन अब क्या करेंगे? हमारे यहाँ आप देख रहे हैं कि बच्चे समय से पहले अब एडल्ट भी हो रहे हैं, उनके पास सूचनाएँ इतनी ज़्यादा पहुँच रही हैं, जानकारियाँ इतनी ज़्यादा पहुँच रही हैं, और ख़ुद उनकी ज़िंदगी भी स्टेक पे लगी हुई है। जैसा स्मिता कह रही हैं, अभी ये जाड़ा आएगा दिल्ली में, देख लीजिएगा कि स्कूलों में ब्रोंकाइटिस के और सांस की बीमारियों के कितने मामले होते हैं, बच्चे स्कूल, हाँ, स्कूल नहीं जा पाते हैं।
अरे हम अपने बेटे को लेके परेशान हैं, वो अब जैसे ही शुरू होता है नेबुलाइजर के बिना जा नहीं सकते।
हम खुद नेबुलाइजर पर रहते हैं, अडल्ट्स आप छोड़ दीजिए बच्चों के क्या गुजर रहे हैं। और मैं एक सिर्फ इसमें चीज़ थोड़ा सा जोड़ना चाहूँगी। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप वो शख्स हैं जो एक दफ़ा ये भी कह चुके हैं कि क्लाइमेट चेंज दरअसल चीन की एक कंस्पिरेसी थियरी है ताकि उनकी मैन्युफैक्चरिंग घट सके। <laughs> तो डोनाल्ड ट्रंप के तो अजीबो गरीब उनके स्टैंड्स हैं। आप सोचिए कि एक बच्ची की कन्विक्शन किस रेट तक है कि ये बच्ची जहाज़ बिना लिए जाती है, न्यूयॉर्क में जब क्लाइमेट समिट में शामिल होने के लिए, इसने क्या लिया?
हाँ।
एक शिप लिया जिसका नाम है मलेशिया टू, और ये सौर ऊर्जा अंडर वाटर टर्बाइंस पर चलता है, तो बेसिकली इसमें कार्बन एमिशन ज़ीरो है।
हाँ। हम्म।
इलेक्ट्रिकल पावर वो पानी के ज़रिए जनरेट कर रहा था। वो लेकर तेरह दिनों के अटलांटिक ओशन का सफ़र करते हुए वो न्यूयॉर्क पहुंची।
हम्म।
आप कह सकते हैं कि ये बहुत एक्सेसिव स्टेप है, आज की ज़िंदगी में ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन एक कन्विक्शन है। आप इस कन्विक्शन को आज निगेट कर रहे हैं बतौर बजाय इसके कि आप देखें कि आज ये बच्ची दुनिया भर के बच्चों के लिए एक हीरो है। मलाला यूसुफजई को लेकर जो लोग बदनाम करते हैं कि वो तो दरअसल एक सीआईए का प्रोजेक्ट है, उसको गोलियां खानी पड़ी क्योंकि वो लड़कियों के शिक्षा के अधिकार के लिए खड़ी हो रही थी, आज वही लॉबी खड़ी है ग्रेटा थनबर्ग के खिलाफ।
हम्म। नहीं, और दूसरा ये कि जब समस्या इतनी बड़ी विकराल है तो उसके स्टेप्स भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी होने होने पड़ेंगे, होने होने चाहिए। वो जो पानी वाले जहाज़ की बात आपने किया, अल्टीमेटली इन सब चीज़ों का की सफलता इसमें मैं देखता हूँ कि अगर वो ये सब ना करती तो पूछता कौन। और फिर आज हम यहाँ बैठे हैं और बाकी लोग जिनको आज सरकास्टिकली भी ट्वीट करने की ज़रूरत पड़ रही है, उनको वो ट्वीट खर्च करने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल। आप ट्विटर पे देख लीजिए, क्योंकि 20 और 27 सितंबर के प्रोटेस्ट कॉल्स का जो दिया गया था आह्वान, तमाम जो तस्वीरें आ रही हैं, वियना हो, इटली हो, यूरोप हो, एशिया से हो, लाखों के तादाद में लोग, बच्चे, अडल्ट्स ग्रेटा थनबर्ग के कॉल के बाद आज सड़क पर क्लाइमेट चेंज को लेकर जागरूक हैं और उसे लेकर अपनी अपनी सरकारों से और प्रशासनिक अधिकारियों से जवाबदेही मांग रहे हैं।
हम्म। ठीक बात। हम अपने आखिरी विषय की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारे महानायक अमिताभ बच्चन से जुड़ा मामला है। उनको दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है और मैं उनको इसके लिए तो बधाई दूंगा क्योंकि हम लोग उस दौर में पले बढ़े और जवान हुए लोग हैं जिसमें केवल अमिताभ ही नायक हुआ करते थे और बाकी दाएं बाएं फिल्मी नायक।
फिल्मी नायक फिल्मी नायक।
हाँ, बाकी राजनीति में मतलब वो दौर भी ऐसा था कि जिसमें गांधी जी को हम लोगों ने देखा है ये वो, तो फिल्मों से जो
नहीं नहीं दस, दशरथ मांझी जैसे नायक हुए हैं हमारे यहाँ।
हाँ, तो ये जो फिर से सोशल मीडिया से ही आजकल चूँकि सारी डिबेट शुरू होती है और फिर वो मुख्य उसमें शामिल हो जाती है, तो लोगों को बड़ी आपत्ति थी, बहुत सारे उनकी वजह थी कि अमिताभ बच्चन ने का जो अपना रवैया है, जो बहुत सारी चीज़ों में पॉलिटिकली करेक्ट उनकी जो आदत है, ज़रूरत से भारी जो उनकी विनम्रता है, वो सब मिला जुला के उनको एक ऐसे आदमी के तौर पे, एक अव्यवहारिक व्यक्ति के तौर पे हमारे सामने रखती है। व्यवहारिक ज़िंदगी में आदमी ऐसा इतना विनम्र और इतना हर चीज़ में जो होने की कोशिश वो करते हैं वैसा हो नहीं सकता, रियलिटी के करीब नहीं होते हैं। इससे दिक्कत थी, लेकिन इससे किसी को दिक्कत होने का मतलब है कि क्या उनको दादा साहब फाल्के अवार्ड देना गलत हो जाता है?
नहीं नहीं, दादा साहब फाल्के अवार्ड उनकी राजनीतिक प्रतिबद्धता के लिए नहीं दिया गया है, उनके जो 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 उनका सामाजिक जीवन है उसके लिए नहीं दिया गया है। वो तो वो बतौर कलाकार जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है सिनेमा इंडस्ट्री में, कल्चर इंडस्ट्री में, उसके लिए दिया गया है। तो वहाँ तक तो बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन एक बड़ी दिक्कत ये हुई है कि आजकल नायक, महानायक, ये सब निर्मित किए जाते हैं। इसके पीछे करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट होता है, मीडिया होता है, प्रोपेगेंडा होता है। लेकिन जब इसी महानायक को सोसाइटी का महानायक बताने की कोशिश की जाती है, उस हिस्टीरिया को वहाँ चढ़ाने की कोशिश की जाती है, तब वहाँ दिक्कत होती है। तब ये सवाल आता है कि हम स्क्रूटनाइज करें, पड़ताल करें कि ये आदमी क्या सचमुच महानायक या नायक या कुछ होने के लायक है। तब हम देखते हैं कि अमिताभ का जो व्यक्तिगत जीवन रहा है, सामाजिक जीवन रहा है, वो निहायत बड़ा आत्मकेंद्रित, अहंकारी, मतलब परस्त और एक अपॉर्चुनिस्ट का जीवन रहा है। वो हमेशा फ़ायदे के साथ रहे हैं।
कांग्रेस से लेके समाजवादी पार्टी से लेके और नरेंद्र मोदी के गुजरात से लेके।
वो वो तो था ही। फिर आप देखेंगे जब जब वो क्राइसिस में फंसे, जैसे उन्होंने एक बार यूपी का किसान बनने की कोशिश की थी, वो बन भी गए, क्योंकि यूपी में किसान बने बने बिना वो महाराष्ट्र में पुणे के पास कोई बहुत प्राइम लोकेशन की ज़मीन है उसको नहीं खरीद सकते थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने ऐश्वर्या राय के नाम पे लड़कियों का कॉलेज बनाने का के लिए शिलान्यास तक कर दिया, वो आज तक नहीं बना।
वो आज तक नहीं।
फिर आप देखेंगे कि कोई उनका किसी चीज़ पे स्टैंड है ही नहीं, वो तो हमेशा चलती का नाम गाड़ी वाले आदमी है। तो दादा साहब फाल्के मिलने में कोई बुराई नहीं है, वो मिल सकता है, लेकिन जिसको मिला है उसको ये बताना कि ये सचमुच कोई महानायक है और इससे लोगों को कोई उम्मीद करनी चाहिए, ये ठीक बात नहीं।
ठीक बात है। और ये मतलब मुझे लगा कि पूरी बहस में यही चीज़ मिसिंग थी कि अमिताभ बच्चन ने फिल्मी दुनिया में जो अपने जौहर दिखाए हैं, जो उनकी अपनी प्रतिभा रही है, जो उनका अपना अपना अभिनय का सफ़र रहा है, उसके लिहाज से वो बिल्कुल उसके काबिल हैं, उनको मिलना ही चाहिए। और अमिताभ बच्चन तो उससे भी कहीं आगे खड़े हैं, वैसी जगह पे खड़े हैं कि शायद जब वो हमारे बीच में नहीं होंगे, जब वो नहीं होंगे तो उनके नाम पर भी दादा साहब फाल्के जैसा कोई पुरस्कार शुरू हो सकता है, ऐसी जगहों पर होंगे।
नहीं ना, मैं उनके अभिनय को भी नहीं पसंद करता हूँ, व्यक्तिगत तौर पे मैं उनसे बड़े अभिनेताओं, दूसरे अभिनेताओं को मानता हूँ।
हाँ ठीक बात है। हाँ। होंगे ही।
लेकिन एक और बात है कि अगर कोई इतना लंबा जीवन जीता है, इतना बड़ा कलाकार है, तो वो जब उसका जीवन के अंतिम उस फेज में प्रवेश करता है, साठ साल से ऊपर, पैंसठ साल से ऊपर, तो स्वाभाविक तौर पे उससे एक सामाजिक भूमिका की भी उम्मीद की जाती है। वो सिर्फ मतलब कलाकार ही नहीं है, वो मनुष्य भी है और उसके कलाकार बनने में इस समाज का भी कंट्रीब्यूशन है।
हम्म। ठीक बात।
तो उससे एक सामाजिक भूमिका की उम्मीद की जाती है कि वो कुछ ऐसा करेगा, लेकिन अमिताभ बच्चन में ये बात बिल्कुल है ही नहीं।
वो मिसिंग है। ठीक बात। स्मिता?
मैं इत्तेफाक रखती हूँ देखिए, लेकिन ये है कि हाँ, दादा साहब फाल्के पुरस्कार आप किस लिए दे रहे हैं, आप किस लिए सम्मानित कर रहे हैं, वो एक शख्स के कला संस्कृति के क्षेत्र में जो योगदान रहा है तो उसमें ठीक है, उसमें जाहिर सी बात है उनका जो पूरा का पूरा करियर रहा है।
हाँ।
मैं मैंने उनके काफ़ी सारी फिल्मों को पसंद किया है, उनका अभिनय निश्चित रूप से अच्छा है, लेकिन बहुत बड़ी फ़ैन नहीं हूँ मैं।
हम्म।
इनफैक्ट उनके शुरुआती
इसी बात पे क्यों नहीं ये कर लिया जाए कि एक छोटी सी चीज़ आपको अमिताभ बच्चन की कोई फ़िल्म जो सबसे पसंद हो या नहीं पसंद हो?
अमिताभ बच्चन की ज़्यादातर फिल्में मुझको नापसंद हैं।
कोई भी पसंद नहीं एक भी?
हाँ, मुझे एक फिल्म पसंद है, मिली मिली पसंद है।
मैं एक ही मिली। स्मिता आपको?
मुझे असल में उनकी जो हाल के दिनों की फिल्में हैं ना, जैसे कि ब्लैक, चीनी काम, क्योंकि ये वो फिल्में हैं जो अमिताभ बच्चन को कास्ट करने के लिए बाकायदा इनकी स्क्रिप्ट्स लिखी गई कि
हम्म।
हाँ हाँ हाँ,
हम्म।
उनकी उम्र को, ये बॉलीवुड में नहीं होता है अभिनेता के लिए।
नहीं।
ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि उम्र के इस पड़ाव में उम्र जो पीहू, पीहू नहीं,
वो वो अमिताभ के लिए हो रहा है। हम्म।
पीकू पीकू।
दीपिका, हाँ पीकू दीपिका
पीकू पीकू।
पीकू और पिंक भी।
पादुकोण वाली पिंक मूवी। तो ये सारी मूवीज़ निश्चित रूप से इसमें परफॉर्मेंसेस बहुत ज़बरदस्त रहे।
हम्म।
लेकिन हाँ ये है कि वो मुझे लगता है भारत में एक दिक्कत है, बल्कि आज की तारीख में जो युवा पीढ़ी के कुछ अधिक कलाकार वगैरह हैं वो ज़्यादा वोकल हैं, वो स्टैंड ले लेते हैं।
ठीक बात।
अमिताभ बच्चन मुझे नहीं याद आता कि आज तक किसी ऐसे मुद्दे पर, किसी ऐसे बड़े विवाद पर या किसी कोई देश में कोई बदलाव की एक बयार चल रही हो जिस पर उन्होंने कोई स्टैंड लिया हो। अब मेरिल स्ट्रिप को आप देखें ऑस्कर में जाकर वो बाकायदा एक ब्लैक ऑस्कर के मुद्दे पर अगर स्टैंड लेती हैं, वो बॉलीवुड में ज़्यादातर बड़े सितारों के साथ नहीं देखने को मिलता।
क्या बात कही हाँ। नहीं है ठीक बात है। मैं भी अपनी पस, पसंदीदा फ़िल्म का नाम अमिताभ बच्चन की करना चाहूँगा।
डॉन,
ना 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 शरा शराबी
नहीं तो मैं अपनी मैं मैं
मुझे लगा कि डॉन होगा आपका शायद।
शराबी।
अच्छा,
मैं अमिताभ बच्चन की एक घटिया फ़िल्म बता देता हूँ गंगा जमुना सरस्वती।
ऐसे तो बहुत सारे खुदा गवाह से लेके और अजूबा से लेके जादूगर से लेके सूर्यवंशम तक पर मुझे शराबी बहुत पसंद है अमिताभ
सूर्यवंशम बता देता हूँ।
उसका वो लाइन बहुत पसंद है मुझे उस गाने का कि नशा शराब में होता तो नाचती बोतल।
बच्चन की। मुँहते हो तो नथुलाल जैसी। नाचती बोतल। खैर वो उसमें अमिताभ बच्चन का कोई योगदान नहीं है वो तो लिखने वाले की कला है।
हाँ।
<laughs> हम आखिरी पड़ाव पर हैं जो कि आखिरी सेगमेंट है हमारा अनिल यादव अपना कविता पाठ या साहित्य का जो पाठ है वो करेंगे इसके बाद फिर हम अपनी आज की चर्चा को रोकेंगे।
मैं इस बार एक बहुत कंटेम्परेरी कविता का पाठ करना चाहता हूँ ताकि थोड़ा अंदाज़ा लगे newslaundry का पॉडकास्ट सुनने वालों को कि इन दिनों लिटरेचर में चल क्या रहा है। तो ये कविता एक हिंदी भाषी इलाके से आई है, केरल के हैं रहीम पुन्नाड़, और इस कविता का शीर्षक है भाषा निरोधनम।
अच्छा। अच्छा।
और अभी जो हिंदी वाला डिबेट अमित शाह ने शुरू किया कि एक देश एक भाषा होनी चाहिए, तो इसके बाद ये कविता आई है।
हाँ हाँ। हाँ।
तो किस तरह का, और ये काफ़ी वायरल है, काफ़ी सोशल मीडिया में इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके बहुत दूर तक ये गई है। तो मैं बिना इस पर कोई टिप्पणी किए सीधे पढ़ रहा हूँ कि ताकि लोग जान सकें कि लिटरेचर में इन दिनों किस तरह की चिंताएँ आ रही हैं। तो भाषा बंदी इसका शीर्षक है। एक दिन आधी रात को उन्होंने भाषा पर पाबंदी लगा दी। घोषणा हुई, आज से सबकी एक ही भाषा होगी, पुरानी भाषा को डाकघर से बदल कर ले जा सकते हैं। नींद से उठकर लोग इधर उधर भागने लगे। हर जगह चुप्पी थी। माओ ने बच्चों के मुंह को हाथ से दबाकर बंद किया। बुजुर्गों के मुंह में कपड़ा ठूंसा गया। मंदिर का गाना रुक गया और मस्जिद से अजान भी। रेडियो पर सिर्फ वीणा वादन हो रहा था। टीवी पर इशारों की भाषा में खबर चली। अखबार के नाम पर आठ पन्नों का कोरा कागज मिला। हर एक कीबोर्ड खामोश हो गया। मोबाइल स्क्रीन पर सिर्फ चिन्ह दिखे। डाकघर की लाइन में सब खामोश खड़े थे। एक दिन में एक व्यक्ति सिर्फ दो ही शब्द बदल सकता था। कोई कोई तो बोरियां भरकर शब्द लाए थे। शब्दों से भरा टिफिन बॉक्स और स्कूल बैग लेकर आए बच्चे भी खड़े थे लाइन में। जिसने अम्मा दिया उसको माँ मिला, जिसने अब्बा दिया उसको बाप।
चॉकलेट और गेम बदलने के लिए आए बच्चों को काउंटर से ही वापस भेजा गया कि सिर्फ़ भाषा बदली जा रही है। बदले में शब्द न होने के कारण बेजार और कफन को लौटाया गया। छुरी बदलने आए लोगों को भगा दिया गया। अफीम बदलने जो आए उनको पुलिस ने पकड़ लिया। लाइन में थके हुए बूढ़ों ने पानी मांगा तो गोली से उनका मुँह बंद कर दिया गया। यह सब देखकर घर पहुँचा तो आँगन में शब्दों का ढेर लगा था। बदल कर लाने के लिए घर वालों ने इकट्ठा किए थे ये शब्द, नए, पुराने, बिना लिपि के। तकिए से पापा ने जो शब्द निकाला मेरी ही समझ में नहीं आया। माँ के पल्लू में भरे शब्दों को अभी तक सुना ही नहीं था। बीबी ने रसोई में खींच लिया, तभी पता चला कि वह अब तक इतने ही शब्दों के बीच पक रही थी। बेटी की बगिया में होमवर्क का शब्द बेटे के बक्से में अपनी जगह से हटे मजाकिया शब्द कैसे बताऊँ? इनको कि सिर्फ़ दो ही शब्द मिलेंगे इनको बदले में। शब्दों के ढेर में मैंने काफ़ी खोजा, काफ़ी मशक्क़त के बाद आखिर में एक भारी भरकम शब्द दोनों हाथ लगा। सारी ताकत लगाकर मैंने शब्दों को बाहर निकाला, जनवाद और विविधता। भागते हुए डाकखाने पहुँचा तो अंधेरा घिरने लगा था। मेरे हाथों में शब्दों को देखकर काउंटर पर बैठे लोग चौंक कर खड़े हो गए। मेरे हाथ से फिसल कर शब्द गिरे। कई लोगों के भागते हुए इकट्ठा होने और बूटों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। बेहोश होते होते बदले में मिले दो, दो शब्दों को सुना मैंने। ये शब्द थे मार डालो और देशद्रोही।
क्या बात है। ये मतलब जिसने इसके लेखक कौन है?
इसके लेखक हैं केरल के इनका नाम है रहीम पोन्नाड।
रहीम पुन्नाट। मुझे नोटबंदी और उसकी याद आ गई कि कि भाषा के शब्दों के ज़रिए नोटबंदी की आधी रात किसी दिन आपकी भाषा भी बैन की जा सकती है।
बस इसमें पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो है सिर्फ़ भाषा। हाँ हाँ।
अद्भुत कविता, हम अपना आखिरी जो राउंड है उससे पहले रिकमेंडेशन का वो प्रक्रिया पूरी कर लेते हैं। इससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहूँगा कि हमारे और भी तमाम पॉडकास्ट हैं एनएल चर्चा के अलावा हफ्ता है छोटा हफ्ता, इसके अलावा हमारे रिपोर्टर्स विदाउट ऑर्डर्स है और इसके अलावा डेली डोज है जिस पे आप अपनी रोज़ाना की खबरों का एक छोटा सा कैप्सूल पा सकते हैं, तो उनको भी आप आज ज़रूर सुनें। रिकमेंडेशन आपका क्या स्मिता होगा हमारे श्रोताओं के लिए इस हफ्ते?
दो एक किताब और एक मूवी का अगर मैं दूँ, किताब चूँकि डोनाल्ड ट्रंप की इतनी बात हुई और डोनाल्ड ट्रंप का याद है कि इस वक्त अमेरिकी सियासत बहुत गर्मा गई है क्योंकि उनकी इम्पीचमेंट की तैयारियाँ चल रही हैं यूक्रेन को लेकर एक जारी एक पूरे स्कैंडल की वजह से।
हम्म। हम्म।
एक किताब है द केस फॉर इम्पीचमेंट, ये एलन लाइटमैन है, अमेरिका के प्रोफेसर रहे हैं और इन्होंने बाकायदा पिछले छः सात अमेरिकी चुनावों को ठीक से प्रिडिक्ट किया।
हम्म।
इन्होंने कहा था कि डोनाल्ड ट्रंप जीतेंगे। इस किताब में उन्होंने सिनेरियोज को कंपेयर किया है कि एंड्रयू जॉनसन और रिचर्ड निक्सन, दो उनके इतिहास के राष्ट्रपति जो इम्पीचमेंट के करीब हुए या जिन्होंने रेजिग्नेशन दिया रिचर्ड निक्सन ने वाटरगेट स्कैंडल में, तो आप अगर देख वो किताब पढ़ेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे कि कितने केसेस हैं, सिनेरियोज हैं जहां दरअसल डोनाल्ड ट्रंप की इम्पीचमेंट का मसला बनता हुआ नजर आता है।
हम्म हम्म। हाँ।
ये किताब उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के कुछ ही महीनों बाद लिखी थी, आज इम्पीचमेंट की तैयारियां शुरू हो रही हैं, तो ये ज़रूर पढ़ें।
अद्भुत।
और दूसरा मुझे लगता है आपने केरल का जिक्र किया कवि का, केरल से आज ही एक खबर देख रही थी आते वक्त मैं कि वहाँ के बहुत भारी तादाद में बच्चों ने फैसला लिया है कि अब से फॉर्म्स वगैरह में जो सिर्फ़ फ़र्स्ट नाम शामिल किया जाएगा, उनके सरनेम नहीं लिखे जाएँगे ताकि जाति धर्म का पता ना चल सके। तो ये जिस संदर्भ में हम जातीय लड़ाई की बात कर रहे हैं, मुझे लगता है हो सकता है पहले रिकमेंड कर दिया हो आपके व्यूअर्स को।
हम्म।
आर्टिकल 15 नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है।
हम्म हम्म।
दलित के साथ दलितों का जो मसला है, शिवपुरी में जो हो रहा है, बहुत एक रियलिस्टिक इंटरप्रिटेशन वहाँ देखने को मिलेगा और आयुष्मान खुराना की परफॉर्मेंस अपने आप में काबिल तारीफ़ है।
ठीक बात।
हालाँकि उनकी एक फ़िल्म आई है ड्रीम गर्ल, वो ना देखें <laughs> क्योंकि वो बहुत रिग्रेसिव नज़र आई।
हम्म।
मुझे आयुष्मान खुराना से उम्मीद नहीं थी कि एक ऐसी मूवी करेंगे जहाँ इतनी स्टीरियोटाइपिंग होगी अल्पसंख्यकों की या फिर ट्रांसजेंडर्स की।
हाँ। हम्म।
तो ये मेरे रिकमेंडेशंस हैं।
अनिल जी आपका रिकमेंडेशन
मैं एक अमेरिका के नॉवेलिस्ट हुए हैं जॉन स्टीनबेक।
हम्म।
वो कैलिफ़ोर्निया की सेलिनास वैली पे ही उनके सारे नॉवेल आधारित हैं। और स्टीनबेक का बड़ा प्रेम रहा है लंपट किस्म के चरित्रों से।
अच्छा।
मतलब ऐसे करेक्टर्स जो महान लुम्पेन हैं और उनका पूरा जीवन नौटंकी है और उनको बड़ी मानवीयता के साथ, बहुत करुणा के साथ उन्होंने लिखा है। तो उनका एक नॉवेल है टोर्टिला फ्लैट्स, उसमें इसी तरह के कैरेक्टर्स हैं। और हम देख रहे हैं कि इस समय पूरी दुनिया में पॉलिटिक्स जो है उसमें इसी तरह के कैरेक्टर छाए हुए हैं, लंपट कैरेक्टर छाए हुए हैं कि जो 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 सच्चाई है उसको वो पेंट करके रातों रात अपने नए रंग का बना देते हैं और कहते हैं कि यही सच्चाई है, इसको मानिए।
<laughs> लंपटों के। हम्म।
तो मैं रेकमेंड करता हूँ कि अमेरिका का ही है नॉवेलिस्ट और नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है जॉन स्टीनबेक को, तो टोर्टिला फ्लैट्स की मैं सिफारिश करता हूँ।
हम्म। चलिए अच्छी बात है। मैं चूँकि गांधी जी के 150वां साल चल रहा है और बहुत सारी चर्चा हुई यहाँ से लेके अमेरिका में भी गांधी जी की तो मैं गिरिराज किशोर की एक किताब है, बहुत पॉपुलर, बहुत लोकप्रिय किताब है, पहला गिरमिटिया। गांधी जी के पूरे जीवन के ऊपर उन्होंने, हालाँकि उसमें एक तरीका जो है उसको गांधी जी ने खुद भी लिखा है अपनी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ जो है उस जर्नी को, लेकिन उसको किसी दूसरे ने जिस नज़र से देखा है तो वो बहुत ही उनकी लोकप्रिय और किताबों में शामिल है। तो मैं चाहूँगा कि लोग पहला गिरमिटिया को भी देखें। इसके साथ ही हम आज की अपनी चर्चा को समाप्त करेंगे। उससे पहले आप लोगों से अपील कि newslaundry को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके समर्थन से जो मीडिया खड़ा होगा वो आपकी बात ज़्यादा करेगा और किसी भी तरह के कॉरपोरेट या फिर पॉलिटिक्स के दबाव से भी मुक्त रहेगा। और साथ में हमारा एनएल सेना प्रोजेक्ट है इस समय एक जो आप अपना सहयोग दे सकते हैं, जिसे हु ओन्स योर मीडिया, यानी आपका जो हमारे बीच का मीडिया है उसके मालिकान कौन लोग हैं, उनके हित कहाँ कहाँ हैं, उनके उनके धंधे क्या हैं, उनके बाकी रोज़गार क्या हैं। तो इन तमाम चीज़ों पर ये हमारा एनएल सेना प्रोजेक्ट है, अपना समर्थन दें इसको। आप दोनों लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
धन्यवाद।
newslaundry के सभी पॉडकास्ट टिचर, आईट्यून्स और दूसरे पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं। खबरों को विज्ञापन के दबाव से आज़ाद रखें, newslaundry को सब्सक्राइब करें।